नमस्कार दोस्तों, ये वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसलिए आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि कृपया शुरू से लेकर लास्ट तक इस वीडियो को जरूर देखें। ये अवेयरनेस के लिए वीडियो बना रहा हूं मैं। एक्चुअली बात क्या है, देखिए कुछ दिन पहले मैं यूट्यूब पर एक वीडियो देख रहा था। उस वीडियो में बताया गया था कि अगर आपकी silai machine सिलाई सही नहीं करती है, यानी कि hosiery के कपड़े पर नहीं चलती है, या फिर सिलाई छोड़ छोड़ के आती है, सही सिलाई नहीं करती है, धागा नहीं पकड़ती है, तो क्या कारण होता है और उसे कैसे सही करते हैं, इस टॉपिक पर वो वीडियो थी। और उस वीडियो में लाखों व्यू आए थे, लेकिन उस वीडियो में क्या क्या बताया गया था ये जान के आप हैरान हो जाएंगे। दिखाता हूँ आपको सब कुछ। ये देखिए, यहाँ पर आप ध्यान से देखिए उस वीडियो में क्या बताया गया था, समझिए। देखिए उस वीडियो में बताया गया था कि जब हमारी silai machine की सुई हमारे शटल के अंदर जाती है और जब अंदर से बाहर आती है और हमारी silai machine के शटल का जो ये हुक है, जब ये हुक हमारे सुई के बराबर आता है हमारे सामने, जब हमारी सुई शटल के अंदर से बाहर ऊपर की तरफ आती है और शटल का ये हुक जब दोनों आमने सामने एक बराबर आते हैं, तो इन दोनों के बीच में देखिए यहाँ पर गैप दिखाई दे रहा है ना, ये देखिए इन दोनों के बीच में यहाँ पर गैप है ना। अगर ये गैप होता है तो इस कारण से आपकी silai machine में ये समस्या आती है कि आपकी silai machine hosiery के कपड़े पर सिलाई सही से नहीं करती है, धागा नहीं पकड़ती है, या फिर सिलाई छोड़ छोड़ के आती है। यहाँ तक तो उस वीडियो में बिल्कुल सही बताया गया था, क्योंकि देखिए इसी गैप के कारण से ही ये सारी समस्याएं आती है, सिलाई छोड़ छोड़ के आना और हर कपड़े पर सिलाई नहीं होना और धागा नहीं पकड़ना, ये सारी समस्याएं अगर आपके silai machine शटल के उस हुक और इस सुई के बीच में गैप होता है, इसे देखिए गैप है ना, ये इस गैप के कारण से ये सारी समस्याएं आती हैं। लेकिन इसे इस प्रॉब्लम को कैसे सही करते हैं, जब मैं उस वीडियो में देखा तो मेरा दिमाग हिल गया। पता है उस वीडियो में क्या बताया गया था? उस वीडियो में बताया गया था कि silai machine की सुई और शटल के हुक के बीच में गैप है आपके मशीन में, तो इसे सही करने के लिए आपको silai machine के इस सुई वाली रोड को हथौड़ी से देखिए, हथौड़ी से ऐसे मार के हल्का सा अपने silai machine के सुई को शटल के इस हुक में अगर गैप है तो टच कर लेना है। मैं जब देखा तो मेरा दिमाग ही हिल गया। उसमें यह बताया गया था कि हथौड़ी से यहाँ पे सुई रोड को मार के हल्का सा टेढ़ा करके अपने silai machine के सुई को शटल के इस हुक में जो गैप है, दोनों के बीच में गैप है, उस गैप को ख़त्म कर दें, यानी कि सही कर ले, सेट कर लें। दोस्तों ज़िंदगी में भूल कर भी आप कभी भी ऐसा मत करना अपनी silai machine में। उस समय आपकी ये प्रॉब्लम सही तो हो जाएगी थोड़ी देर के लिए, लेकिन आगे चल के आपके मशीन में इतनी सारी समस्याएं आएंगी कि आप हैरान हो जाओगे, पैसा खर्च कर करके थक जाओगे, लेकिन फिर भी आपकी मशीन में समस्याएं सही नहीं होंगी। देखिए क्या होता है, अगर आप अपने silai machine के सुई वाले रोड को हथौड़ी से मार के हल्का सा टेढ़ा करके सेट कर लेते हैं तो इससे देखिए आपकी दो समस्या आती है। पहली समस्या तो ये आती है, ये देखिए देख रहे हैं ना पीला पीला कलर का, ये हमारा बूस होता है, सुई रोड का बूस होता है, देख सकते हैं यहाँ अंदर में ऊपर भी दिखाई दे रहा है और यहाँ भी दिखाई दे रहा है नीचे भी। अगर आप हथौड़ी से यहाँ सुई रोड पर मारेंगे तो जो आपका बूस है ना, इस बूस का जो सुराग है जिसके अंदर से हमारी silai machine की सुई अंदर ऊपर बाहर आती है, देखिए ऐसे, देखिए नीचे आ रही है, ऊपर जा रही है ना, तो ये जो बूस का सुराग है ये सुराग आपका फैल जाएगा और फैल जाएगा तो जो आपकी silai machine की ये सुई वाली रोड है इस रोड में आपका प्ले जाएगा, यानी कि जो आपकी रोड है ये जब ऊपर नीचे आएगी, ऐसे ऊपर नीचे आएगी तो जो आपकी सुई वाली रोड है ना, ये सुई वाली रोड लचकते हुए टेढ़ी मेढ़ी होते हुए अंदर बाहर जाएगी, कभी शटल में टकराएगी, कभी पटरी में टकराएगी, कभी कुछ कहीं टकराएगी, यानी कि आपकी silai machine सुई तोड़ने लगेगी, धागा काटने लगेगी और बहुत और भी बहुत सारी समस्या आने लगेगी। आपका जो सुई रोड है ये टेढ़ा भी हो सकता है, ये जो बूस है बूस खराब हो सकता है, यानी कि काफ़ी सारी समस्या आएंगी अगर आप अपने silai machine के सुई वाली रोड पे यहाँ पे हथौड़े से मार के इसको हल्का सा टेढ़ा करके जो शटल के हुक और सुई में जो गैप है उस गैप को अगर सही करते हो तो। देखिए ऐसा कभी मत करना भूल के। इसको सही करने के लिए अगर मान लीजिए कि जो आपकी silai machine सुई है और जो आपका शटल का जो हुक है, जब दोनों आमने सामने यहाँ पे आमने सामने एक बराबर आते हैं, अगर इनके बीच में गैप होता है, इसको सही करने के दो तरीके होते हैं। वो दोनों तरीके कौन कौन से होते हैं जो बिल्कुल जेन्युइन है और सही तरीका है, अभी मैं आपको दिखाता हूँ, ध्यान से देखिए। पहला तरीका तो ये होता है, अगर आपके silai machine की सुई और जो शटल का ये हुक है, इन दोनों के बीच में आप देख सकते हैं यहाँ पे हल्का सा गैप दिखाई दे रहा है ना, अगर ये गैप होता है तो इस गैप को सही करने का जो पहला तरीका होता है वो ये होता है कि देखिए जो आपके शटल में यहाँ आप देख रहे हैं ना, शटल में साइड में ये पेच दिखाई दे रहा है। आपके शटल में जितने पेच होते हैं, किसी शटल में दो पेच होते हैं, किसी में तीन होते हैं, तो जितने ही पेच होते हैं उस पेच को आपको थोड़ा थोड़ा लूज कर लेना है। देखिए ऐसे लूज कर लेना है, ठीक है, हल्का हल्का लूज करना है और ध्यान रखना है कि आपका शटल में जो setting है वो setting ना हिले, ठीक है ना। बस आपको धीरे धीरे प्यार से पेच को लूज करना है, ध्यान से प्यार से पेच को लूज करना है। देखिए जैसे मैं कर रहा हूँ वैसे ही, ठीक है ना। और लूज करने के बाद देखिए अपने silai machine के इस चक्के को सही डायरेक्शन में ध्यान से आराम आराम से प्यार प्यार से घुमाना है। देखिए और घुमाते हुए देखिए आपको यहाँ पे ध्यान देना है शटल में। देखिए जब आपकी silai machine की सुई यहाँ देखिए शटल के अंदर जा रही है ना, और जब अंदर से ऊपर आने लगेगी, देखिए आपको ना अपने चक्के को सही डायरेक्शन में घुमाते रहना है, ठीक है ना, और घुमाते ही रहना है। और जब आपकी silai machine की सुई देखिए ऐसे ऊपर आने लगेगी, देख रहे हैं ना ऊपर आ रही है, और देखिए जो हमारा शटल का ये हुक है ये भी सुई के पास आ रहा है। देखिए जब दोनों आमने सामने एक बराबर आ जाएंगे तो यहाँ पे आपको रोक लेना है, देख रहे हैं ना। अब यहाँ पे देखिए जो ये गैप है ना, इसको सही करने के लिए आपको अपने शटल में देखिए इस साइड से इस साइड से हल्का सा देखिए ऐसा हल्का सा पेचकस से ऐसे मारना है। देखिए ध्यान से देखिए मैं कैसा कैसा कर रहा हूँ। और देखिए शटल की जो गैप है बीच में सुई और शटल में वो सही हो रहा है कि नहीं, ध्यान से देखिए। ये देखिए आ गया ना, यहाँ पे जो गैप था गैप सही हो गया ना। अगर मान लीजिए अगर ज़्यादा टच हो जाता है इसमें आपके सुई में, अगर शटल का हुक ज़्यादा टच हो जाता है, तब आपको देखिए यहाँ से ऐसे इस साइड से आपको हल्का सा ऐसे ऐसे मारना है, ठीक है ना। और इधर से अगर टच करना है तो इधर से ऐसे मारना है, हल्का सा धीरे धीरे, बिल्कुल प्यार प्यार से धीरे धीरे, ठीक है। ये देखिए, और ऐसे करके आपको बस इस हिसाब से सेट करना है कि देखिए आपके silai machine के सुई और शटल के जो हुक है, इन दोनों के बीच में बिल्कुल हल्का सा हवा भर ना बराबर गैप होनी चाहिए, ना ही टच होना चाहिए और ना ही ज़्यादा गैप होना चाहिए, बिल्कुल हवा भर गैप होना चाहिए, ताकि जब हमारी silai machine की सुई ऐसे ऊपर नीचे चले और शटल यहाँ से क्रॉस करके जाए तो आपका जो शटल है इस सुई में टच ना हो। अगर टच होगा तो धागा काटने की और सुई तोड़ने की समस्या आएगी, इसलिए ज़्यादा टच ना करें, बिल्कुल हल्का सा। देखिए कितना हवा भर टच है, देख रहे हैं ना, बिल्कुल हवा भर टच है। तो आपको इसी हिसाब से टच कर लेना। और उसके बाद पहले एक नट को देखिए, पहले से अगर नट इधर उधर है तो आपको चक्के को घुमा के हल्का सा नट को साइड में कर लेना है ताकि आप आसानी आसानी से पेच को कस सकें। और फिर उसके बाद एक पेच को अच्छी तरह से आपको टाइट कर देना है ताकि आपकी setting बिल्कुल ना हिले, ठीक है ना। जो आपकी शटल की setting है वो बिल्कुल नहीं हिलनी चाहिए, नहीं तो आपकी टाइमिंग ख़राब हो जाएगी। और देखिए अगर आपको शटल सेट करने नहीं आता है, शटल और सुई की टाइमिंग सेट करना नहीं आता है, तो इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियो बना के अपने चैनल पर अपलोड कर रखा है। देखिए ये वाली वीडियो है, इस वीडियो का लिंक आपको हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर देखिए यहाँ कोने में आई बटन में लिख के आ रहा होगा, उस पर भी क्लिक करके आप देख सकते हैं, ठीक है। अब एक पेज को टाइट करने के बाद फिर आपको धीरे धीरे घुमा के शटल को अपने silai machine के शटल के सारे पेचों को अच्छी तरह से टाइट कर लेना है। ये देखिए ये हमारा तो पहला तरीका होता है, ठीक है ना, ये तरीका हमारा पहला हो गया है। आपको दूसरा तरीका भी बताऊंगा, इसलिए वीडियो में बने रहे लास्ट तक, ध्यान से देखते रहिए। ये देखिए हमारा ये तीनों पेच अच्छी तरह से टाइट हो गया ना, अच्छी तरह से तीनों पेच। अब देख लीजिए जो हमारे शटल में और सुई में, जो शटल के हुक और सुई में जो गैप था वो गैप भी अब बिल्कुल सही हो गया। देख लीजिए यहाँ पे देख रहे हैं ना, अब गैप नहीं दिखाई दे रहा है ना, पहले कितना ज़्यादा गैप था, बहुत गैप था ना, अब देखिए हमारा गैप कम हो गया है। और देखिए जो हमारा शटल का ये हुक है, ये हुक हमारे सुई में ऐसे टच भी नहीं हो रहा है, देख रहे हैं ना, टच भी नहीं हो रहा है और ज़्यादा गैप भी नहीं है। ऐसे करने से आपकी silai machine में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आती है, ना धागा काटने की प्रॉब्लम आती है और ना ही सिलाई छोड़ छोड़ के आने की प्रॉब्लम आती है। और जब आप अपने silai machine में जो बोबिन का धागा होता है उसको ऊपर लाने को लाते हैं तो वो भी आसानी से आ जाता है, यानी कि नीचे का धागा भी आसानी से ऊपर आ जाता है और सिलाई भी छोड़ छोड़ के नहीं आती है। अब बात करते हैं दूसरा तरीका क्या है, उसके लिए मैं अपने मशीन को पलट लेता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ। दूसरा तरीका दोस्तों देखिए, दूसरा तरीका जानने से पहले कुछ बातें आप समझ लीजिए। silai machine के नीचे में देखिए जो आप ये रोड देख रहे हैं ना, इस रोड के ऊपर देखिए यहाँ पे हमारा शटल कसा हुआ है। तो जो ये रोड है, ये रोड हो गया हमारा शटल वाला रोड, ठीक है, समझ गए इतना ना। ये जो शटल का रोड है, अगर इस रोड में प्ले होता है, यानी कि जो रोड है ये रोड मशीन चलाने पे हल्का भी अगर इधर उधर हिलता है, डोलता है, तो इस कारण से भी हमारी मशीन में समस्या आती है कि जो हमारी silai machine के शटल का हुक और सुई जब दोनों आमने सामने आते हैं तो इन दोनों के बीच में गैप आ जाता है। पहला कारण तो ये हो गया। दूसरा कारण ये होता है कि अगर मान लीजिए जो आपका रोड है, अगर ये रोड इधर हल्का सा देखिए, हल्का सा भी इधर की तरफ खिसक जाता है और खिसक के सेट हो जाता है। तो इस कारण से भी जो आपका शटल है ये ये शटल देखिए, क्योंकि शटल ना हमारा इस रोड के ऊपर कसा हुआ है, तो जब हमारा रोड ये इधर खिसकेगा तो जो हमारा शटल है ये शटल भी इधर की तरफ खिसकेगा, और जब हमारा शटल भी इधर की तरफ खिसकेगा तो हमारी silai machine के सुई और शटल के हुक के बीच में गैप आ जाएगा। समझ रहे हैं ना? तो आप इसको सही करने के लिए दूसरा तरीका यही है कि सही करने के लिए आप अपने silai machine के नीचे शटल वाली इस रोड को हल्का सा इधर की तरफ खींच के एडजस्ट करके सेट करके अपनी समस्या को सही कर सकते हैं। एक बात दोस्तों और कहना चाहूँगा आप लोगों से, देखिए आप यूट्यूब पर अगर कोई वीडियो देखते हैं तो उस वीडियो पे आपको आंख बंद करके विश्वास नहीं करना है। पहले उस टॉपिक पे और भी वीडियो देखें, हर जगह से रिसर्च करें। जब तक आपको विश्वास ना हो कि कौन सी जानकारी सही है तब तक आप उस setting को अपने silai machine में अप्लाई ना करें। और ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ silai machine के बारे में बात कर रहा हूँ मैं, आप अपनी लाइफ में कोई भी यूट्यूब पे या डिजिटल मीडिया पे कोई भी वीडियो देखते हैं उसमें कोई जानकारी दी जाती है तो उसको आप जब तक आप सेटिस्फाइड ना हो, पूरी तरह से रिसर्च करके आपको ये ना पता चल जाए कि जानकारी सही है कि नहीं, तब तक आप उसे अपने लाइफ में किसी भी चीज़ में अप्लाई नहीं करना है, जब तक कि आपको पक्का विश्वास ना हो जाए कि वो जानकारी बिल्कुल सही है। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो वीडियो कैसी लगी, कुछ सीखने को मिला तो कमेंट करके बताएं। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को यानी कि घंटी का निशान जो होगा उस पर क्लिक करके ऑल पर सेट कर दे, ताकि जब भी हम कोई वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले और आप हमारी वीडियो को देख के कुछ अच्छी जानकारी प्राप्त कर सके, कुछ अच्छा silai machine के बारे में सीख सके। और इस वीडियो को अपने उन दोस्तों को जरूर शेयर करें जो आपके दोस्त सिलाई करते हैं, सिलाई सीखते हैं या फिर silai machine repair करते हैं, ताकि उनको हुई इस सही जानकारी का पता चल सके।